Hey guys, कैसे आप सुब एको comments पे जरूर से बताएगा और आज भी आप सुब के लिए कापी सारी चीज़े हैं जो की में को discuss करनी है और आपको बहुत ज़ादा पसंद भी आने वाले है तो जल्दी से वीडियो को एक like कर दो और मेरी motivation को बढ़ा दो and channel is again sponsored by YouTube subscribe button नए members को इसको दबा दिना है subscribe करके ठीक है तो आज शिरू करते हैं हमें Samsung के साथ Samsung ने यहाँ पे एक नया phone launch करने की तयारी कर ली है इसका नाम उने वाला है Galaxy M22 अभी हमें Samsung M22 कुछ आपको नया नहीं देखने को मिल रहा है क्योंकि यह जो फोन है अगें rebranded phone है Samsung का यह already phone इंडिया में है बड़ इसको दुबारा लाया जा रहा है ऐसे बोल सकते क्योंकि इससे के अंदर हम ही देखने को मिलेगा MediaTek G80 और यहाँ पे 48 में अपके सकते है quad camera setup एक यहाँ पे normal HD वाली Super AMOLED display और यहाँ पर 25W का support होगा और बैटरी जो है 5000 mAh की बैटरी है और आप यह जो phone यह दिखता कैसा है वो आप screen के ओपर देखी सकते हो तो यहाँ से अब आपको पता चल गया होगे मैं कौन से phone की बात कर रहा था भाईसा कौन से phone को rebrand की है अब यह phone जो है ना same to same आपको 12,000 के अंटर रेखने को मिलता है यह जल्दी आपको मैं इसका review भी देने वाला हूँ और मेरा अगर मन गया तो मैं यह भी कह सकता हूँ Samsung Galaxy M22 का review मतलब same phone दोबारा से हलकी से tweak करके यहाँ पे M22 बना देंगे क्या ही फायदा है मतलब यार कितने Samsung एक जैसे phone से कालता जाएगा और pricing में थोड़ा से हेर फेर करके आपको अलग-लग market में देता जाएगा I don't know Samsung कभी-कभी काफी अच्छे काम करता है और कभी-कभी ऐसे गाम करता है और जब ऐसे गाम करता है तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता को मिलने वाला है Diamond City 720 जी हां MediaTek का Diamond City 720 हमें इसमें के अंदर देखने को मिल सकता है अब सुनने में बहुत कुछ था कि 700 होगा या स्नाप एक 750 होगा पालनी क्या कुछ तुनने को मिल रहा ला बर इस बार Diamond City 720 देखने को मिलेगा 6GB की RAM देखने को मिल जाएगी Android 11 देखने को मिल जाएगा One UI देखने को मिल जाएगा बाकी और क्या चीज़े होने वाली है यह हमें जल्दी देखने को मिल जाएगी बागी यह phone देखते हैं कितने pricing पे आता है बट हाँ चलो वेट करें इनके सकर आप भूल के हो या फिर नए हो इस चैलल पर मेरा नम है Amun आप देख रहे हैं चेक्सवाम ही अगें याद दिला रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले और बेल बटन को ओन कर ले अभी आपको पता है Redmi भी अपना नया 5G phone लाने की यहां में एकदम से मतलब जुगार में लगा हूँ है और यह Redmi series के अंदर यह पहला phone होने वाला है जो कि 5G के साथ आएगा और यह Redmi 10T होगा VW XYZ कितने होंगे मुझे नहीं बदा है बद इस पोन इस अलसो कमिंग और यह कापी जादा Poco M3 5G जैसा ही phone होने वाला है और यह phone जो है वह एक वेरेंट के अंदर आएगा चार्ज भी रैम और वहाँ पे डालते रहते हो तो यह थोड़ा गडबड कोटाला कम करो 27 जुलाई को एक तगड़ा phone लॉंच होने वाला है यह होने वाला है और अभी लास्ट टाइम में जब आपको अपडेट्स की वीडियो देगी ती तो मैंने आपको बताया रहा है एक XR20 नहीं से एक phone आने वाला है यह शायद वही phone है और आर से रगड़ी होगा तो भाई साब यह रगड़ फोन जो है वह हमें जल्दी देखने को मिलने वाला है और आप बताओ अभी भी आपका Nokia में इंट्रेस्ट है की नहीं या आप ऐसा सोचतों कि Nokia जब कोई अच्छा phone निकालेगा तो मैं definitely लूँगा पर अभी के लिए जो phones आ रहे है वो पकवास है इसलिए अभी हमारा को इंट्रेस्ट नहीं मन रहा है जो भी आपका कहना है व यह Amazon के उपर लिस्ट हो चुका है officially तो आप जाके Amazon के उपर देख सकते हो कोई दिक्कत की बात नहीं है बट जब यह आएगा तो हम ट्राइ करेंगे आपके पास इसकी वीडियो लाने की अभी Redmi K10 series के अंदर के phones भी आने बाकी है अब आपको होगे बाकी है हाँ बाकी है मैं 9.9 power भी आया था तो नीचे भी आते रहते हैं power शावर पर नहीं कौन-कौन से यह category निकालते रहते हैं rush डालते रहते हैं तो यह जो फोन्स हैं यह अटी budget वाले फोन्स होने वाले है यानि कि आपको 10,000 के असपास और नीचे वाले फोन्स भी देखने हों मिलेंगे तो यह फोन्स भी जल्दी ही expect कर सकते हैं realme pad के बारे मैं कौन-कौन वेट कर रहा है मैं बहुत ज़्यादा कर रहा हूं क्यूंकि realme की तरह से यह पहला tablet होने वाला है tablet की जो market आपको पता ही है काफी देर से किदम से खतम सी है सरह samsung और यहां पर अगर मैं बात करूं apple यही दोनों संभाल के बैठे हुए इनके ही जादा बिखते हैं tablets बट यहां पर शोमी वीवो ऊपो वनपर्स और यहां पर आइकू realme भी तयारी कर रहा है tablet लानी की तो आई यहां पर realme को जो पहला pad होने वाला है इन्होंने realme pad नाम रखा है tab नहीं रखा है so यहां पर realme pad में जो battery होन 7071 mAh की battery होगी इस tablet के अंदर देखने क्या processor होगा क्या specifications होगी बट बैटरी में को लगता है काफी गजब का होने वाला है and realme के लिए all the best की यह जो नया product है वो काफी बढ़िया हो let's see क्या होता है माधव जी ने tweet करके शुरू कर दिया है tease करना है यहाँ पर snapdragon 888 वाला है यहाँ पर processor वाला कोई phone आने वाला है अलग अलग विचित्र कला करीतिया डाली जा रहे हैं twitter के ओपर वो जो कला करीतिया है वो बताती है कि snapdragon 888 वाली यहाँ पर phone आने वाले है क्योंकि वो जो The Hero News यहाँ पर बात करते हैं OnePlus की तरह से OnePlus Note 2 हमें जल्दी देखने को मिलने वाला है हम सब को पता है बड़ इसमें कुछ चीज़े और पता चली है सबसे पहली बात यहाँ पर यह Android version 11 के साथ तो हो गही बड़े यहाँ पर जो हमें Oxygen OS देखने को मिलने वाला है वो है 11.3 अब वाला 50 Megapixels का कैमरा होगा इसके अंदर जो कि हम आरड़ी OnePlus के साथ देख चुके हैं और OAS का सफोर्ट भी हमें देखने को मिलेगा यानि कि Optical Image Stabilization यानि कि आपकी फोटो यू नहीं होगी यू मखन वाली चलेगी सो हाँ वीडियो रिकॉर्डिंग में मज़ा हो सकता है बा ऐसी है कि जो बेस वेरेंट है वो आपको 32,000 में देखने को मिलेगा और जो उपर वाला वेरेंट है वो 35,000 रुपीज में देखने को मिलेगा दो नोहीं वेरेंट में आप एक एक रूपया कम कर सकते हो कि यूँकि आपको पता है वो 33,999 और 31,999 ऐसा कुछ कर देंगे या 90 क कर देंगे जो भी है बाट ओवर आल आपको इस प्राइजिंग में यह फोर शाय देखने को मिलने वाले है एस पर 91 मोबाइल जिनो ने थोड़ा सा टीज कर दिया है लीक कर दिया है बाकी रुपेट करते हैं शायल लौशनक कुछ और सुनने को मिल जाए 30,000, 39,000 या फिर व आने वाले है पहले हैं सेम प्रस्चैशो साथ मेडिया टक यहां पर 1200 मीडिया डियामें स्यटी equipment रहा हुए और जिआँ और को व्यजा हैं हॵ यहां पर G glucos यहां पर हमारे पास Poco X3 GTV आने वाला है और यह नोट टू से कम के प्राइस में आएगा दो यहां पर कलर जिसके निकल कर आए हैं एक गन मेटल सर्वर होने वाला है और एक प्रिडेटर ब्लैक होने वाला है और सिल्वर अन ब्लैक अजीबों गरीब नाम रखते रहते हैं कं प्रिकियों के लिए देखो पिंक के पारे में पूछना इमद बाहर तो पिंक लॉंच नी हुआ तो इंडिया में कहां से आएगा यहां पर हमारे अपडेट्स ख़़म हो जाते हैं I hope आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो मेरे को जरूर से कॉमेंट्स में बदाएगा कि भाई बहुत तगड़ी वीडियो थी और एक चोट असा लाइक कर देना मोटिवेशन के लिए एंड मैं आपको मिलता हूँ नेक्स वीडियो में तब तक आप प्रम्ट शानवाले के रिखे के हाल किसमानिंग अल्वेश टेके गाइस लव यू बबाई